हलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप आप सभी का आपके अपने यूट्यूब च्रेनल मोर के एट्यूप पर स्वागत है आई जाने मानसून अपडेट मद्यप्रदेश 36 गड़ से लेकर सारा देश अभी क्यों आसमान की वो टक्टकी लगाय देखे हुई है क्योंकि बदरा नहीं बरस रहे हैं आसाल सूखा चला गया सावन से अब उम्मीद है जनता को अब देखते हैं क्या होता है प्रदेश तता 36 गड़ में मानसून फिर सक्री होगा मानसून वज्ञानिकों ने ऐसा अनुमान लगाया है जानते हैं कब से सक्री होगा 19 जुलाइ 2019 का अपडेट है यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जिरूर करिएगा और अभी तक आपने चेनल को सप्राइब नहीं किया है तो चेनल को सप्राइब कर ले और बेल लाइकान पर क्लिक कर दे ताकि अगले वीडियो को नोटिपिकेशन आपको सिक्रत को बहुत बड़ा नुकसान होगा लेकिन मौसम वईज्यानिक दिन प्रति दिन हर घंटे मौसम का हाल जानने की पूरी कोसिस कर रहे हैं और डेली अपडेट दे रहे हैं कि कब से बदरा बरसेंगे उसी की तर मैंने आज यह वीडियो बनाया है चलिए देखते हैं क्या कहते हैं मानसुन मानसुन फिर सक्री होगा आज यहां तेज बारिस की संभावना हुई है 18 जुलाई 2019 को अपडेट आया है सबसे पहले बंगाल की खाड़ी में मानसुन सक्री होगा कम दबाव का छेत्र बनेगा तो पच्चिम मंगाल उडिसा और 36 गड़ होता हुआ मत चूट रहा है किसानों के साथ सासन प्रसासन सब बेचेन है क्योंकि पानी नहीं गिरेगा तो हालात सूखे के बन जाएंगे इसलिए सभी आसमान की ओर टक टकी लगाए देख रहे हैं कि कब बद्रा महरबान होंगे बीते 10-12 दिनों से प्रदेश के 20 जीलों में पानी गिर क्या ही नहीं है जो गिरा है वह लोकल सिस्टम के कारण गिरा है यही वज़ा थी कि मौसम विज्ञान विभाग ने मानसुन ब्रेक करार दे दिया था मगर अब थोड़ी रहात के संकेत मिल रहे हैं मौसम वज्ञानिक एचपी चंदरा का कहिना है कि मानसुन पुना सक्री हो कर रहे हैं कि 36 गड़ में यदि बरसात नहीं होगी तो मदप्रदेश में नहीं होगी क्योंकि बंगाल की खाड़ी से ही बारिस शुरू होती है तो उडिसा पस्ची मंगाल 36 गड़ के बाद मदप्रदेश में मदप्रदेश में पूर्वी मदप्रदेश में बारिस होगी औ आज सबसे पहले 36 गड़ की बात कर रहे हैं बुद्वार को मौसामी बाग की जारी रिपोर्ट की मुताबिक डक्षिन 36 गड़ में बारिस का पुर्वानुमान है 18 जुलाई को रायपूर, दुर्ग और बिलासपूर संभाग में बारिस का पुर्वानुमान है कई छेत्रों में भारिस से अती भारी बारिस भी हो सकती है मगर इस्थिति यह है कि दिन में गर्मी का एसास हो रहा है क्योंकि पारा 37 डिगरी पार कर चुका है मई जून की तहत अभी गर्मी पड़ रही है अधिकतम तापमान सामान से 7 डिगरी तक अधिक बना हुआ है रात का पारा सामान से 2 से 4 डिगरी तक रहता है तो इस प्रकार से अभी फिलाल में गर्मी के हालात है लेकिन 24 से 48 घंटों में 36 गड़ में भारी बारिस हो सकती है मद्द प्रदेश की बात करते है वेदर अपडेट दो दिन बाद मद्द प्रदेश में अच्छी बारिस की आसार है 18 जुलाई 2019 इसको अपडेट आया है बोपाल प्रदेश की राज़दानी बारिस के लिए आसमान ताक रहे किसानों के लिए अच्छी कबर है बंगाल की खाड़ी में मानसुनी हलचल फिर से सुरू हो गई है मौसम वग्यानिकों के मताभी खाड़ी में एक कम दबाओ का छेतर बनने के संकेत मिले है यह सिस्टम 20 जुलाई को आगे बढ़ेगा इसके साथ ही प्रदेश में कई स्थानों पर अच्छी बारिस का दोर सुरू हो जाएगा इसके पूरू गुरुवार से ही प्रदेश में अनेक स्थानों पर गरच चमक के साथ बहुचारे पढ़ने का सिलसिला सुरू हो जाएगा बुद्वार को सुबह साड़े आठ बजे से साम साड़े पांच बजे तक खजुराओं में 26 मिलिमीटर, नौगाओं में 6 मिलिमीटर और सागर जीले में 2 मिलिमीटर बारिस हुई है इसका मतलब है कि बारिस अब सुरू होने वाली है जो ये बारिस हुई है, खजराहो, नौगाओं और सागरजीले में यह लोकल सिस्टम की वज़से हुई है, बंगाल की खाड़ी में जो सिस्टम मन रहा है उसकी वज़से नहीं हुँ रही है मौसों मिज्यान केंदर के वरिष्ट मौसों मिज्यानिक S.K.D. ने बताया कि वर्तमान में बंगाल की खाड़ी में उडिसा तठ़ पर एक कम दबाव का छेतर बनने के संकेत में यह सिस्टम 20 जुलाई से सक्री होकर आगे बढ़ेगा उदर मानसुन द्रोणी का लाइन अर्थात ट्रफ दस दिन पहले हिमाला की तरह की तरफ खिसक गई थी इससे प्रदेश में मानसुन ब्रेक की स्थिति बन गई थी लेकिन अब मानसुन ट्रफ भी अपनी पूर्व इस्थिति में लोटने की स्थिति में है इसका मतलब अब मानसुन सक्री होगा बंगाल की खाड़ी के सिस्टम के आगे बढ़ने और मानसुन ट्रप के मेल से प्रदेश में 20 जुलाई से पुर्वी छेतर में बारिस का दौर सुरू हो जाएगा पुर्वी छेतर मतलब बालागाट से उनीच नवाला जबलपूर दिरे दिरे बढ़ता इसके बाद एक सब्ता तक पूरे प्रदेश में अच्छी बरसात होने के आसार है मानसुन ब्रेक होने से प्रदेश की जादतर छेतरों में तापमान सामान से 4-5 दिगरी बढ़ गया है 20 जुलाई से प्रदेश में बारिस हो सकती है ऐसा मौसो मज्यानी कह रहे हैं और 20 तक तक पूरे बारिश से अनुमान लगा रहे हैं मौसो मज्यानी तो इस प्रकार से जानकारी थी 36 घृड़ और मदप्रदेस की बात किये हमने मौसम बध्यानी कों के अनुसार कि 36 घृड़ में 24-48 घंटों में बारिस होने के आसार है और मदप्रदेस में 20 जुलाई से मा कर दे ताकि अगले वीडियो का नोटी पेकस्तान आपको सिखरता से मिले मिलते हैं सर अगले इसी परकर आपकी काम की खबर के साथ तब तक के लिए जै हिन जै भारत